दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि चीता संबंध कैसे बनाते हैं? भारत में इस वक्त कितने चीता मौजूद हैं? और सबसे अहम सवाल कि चीते की रफ्तार कितनी होती है? वेल तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको चीतों के बारे में कई सारी नई जानकारी देने जा रहे हैं। सबसे पहले हम आपको बताते हैं कि इस वक्त भारत में कितने चीता मौजूद हैं। तो दोस्तों, आपको बता दें कि इस वक्त भारत में एक भी चीता मौजूद नहीं है। जी हाँ दोस्तों, दरअसल चीता भारत से पूरी तरीके से विलुप्त हो चुके हैं। अब सबसे बड़ा सवाल ये उठता है कि आखिर ऐसा कैसे हुआ कि चीता जैसा अहम जानवर हमारी भूमि से गायब हो गया। इसके लिए हमें इतिहास में जाना होगा। कहा जाता है कि अकबर के बेड़े में एक हज़ार चीते थे, जिसका इस्तेमाल शिकार के साथ साथ दुश्मनों के लिए भी किया जाता था। उस जमाने के सभी चीते एशियाई प्रजाति के थे। अब ये प्रजाति केवल ईरान में बची है। अकबर के बाद भी मुगलों ने चीते का बेड़ा बनाए रखा, लेकिन मुगल काल के पतन के बाद जैसे जैसे ब्रिटिश सरकार के पाँव भारत में जमने लगे, इनकी संख्या लगातार कम होनी शुरू हो गई। हालाँकि अंग्रेज़ों को चीते की शिकार में कोई दिलचस्पी नहीं थी, लेकिन इनकी खेती और किसानी की नीति ने चीतों के सामने खतरा पैदा कर दिया। दरअसल अंग्रेज़ खेती को बढ़ावा देने के लिए जंगलों को कटवाने लगे, खास तौर पे चाय और कॉफ़ी की खेती के लिए। ये निचले इलाके चीतों के लिए पनागार थे, लेकिन चीतों के होते हुए किसानों के लिए खेती आसान नहीं थी। लिहाजा अंग्रेज़ों ने चीतों के शिकार के बदले पैसा देना शुरू कर दिया। ये रकम पाँच रुपए से लेके पंद्रह रुपए तक होती थी। यही वजह थी कि उन्नीसवीं सदी के अंत तक चीतों की संख्या सौ से भी कम रह गई। जब उन्नीस में चीतों की संख्या की जनगणना की गई तो केवल तीन ही चीते बचे थे, जिनकी भी कुछ ही दिनों के बाद मौत हो गई। आखिरकार उन्नीस सौ बावन में सरकार ने आधिकारिक तौर पर बताया कि अब भारत में एक भी चीते मौजूद नहीं है और चीतों को विलुप्त घोषित कर दिया गया। वहीं अगर बात की जाए ईरान में तो ईरान में भी अब गिनती के ही चीते रह गए हैं। एशियाई चीते के सिर और पैर छोटे होते हैं, वहीं उनकी चमड़ी और रोए मोटे होते हैं। अफ्रीकी चीतों के मुकाबले उनकी गर्दन भी मोटी होती है। दोस्तों, चीतों के विलुप्त होने का एक कारण ये भी है कि इनके ज़्यादातर बच्चे मर जाते हैं। एक research में ये बात सामने आई है कि चीतों के पंचानवे परसेंट बच्चे एडल्ट होने से पहले ही मर जाते हैं, यानी कि इनके सौ बच्चों में से केवल पाँच ही बच्चे ऐसे होते हैं जो कि जवान हो पाते हैं। इनके बच्चों के मरने के पीछे की वजह शिकारी जानवर होते हैं। अरब देशों में चीतों को पालने के लिए खरीदा जाता है। इनके एक बच्चे की कीमत तकरीबन दस हज़ार डॉलर होती है। अगर इसे भारतीय रुपए में कन्वर्ट करें तो इसकी कीमत आठ लाख रुपए होगी। दोस्तों, चीता दुनिया का सबसे तेज दौड़ने वाला जानवर है। हालाँकि इनकी रफ्तार कितनी है इसे लेकर अलग अलग दावे किए जाते हैं। एक research में ये बात सामने आई है कि चीते चौरानवे किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से दौड़ सकते हैं। ये रफ्तार दुनिया में सबसे तेज दौड़ने वाले हुसैन बोल्ट की रफ्तार से दुगुनी है। वहीं जब ये अपनी पूरी ताकत से दौड़ रहा होता है तो ये सात मीटर लंबी छलांग लगाता है। दोस्तों, सात मीटर करीब करीब होता है तेईस फीट। वहीं चीते ये रफ्तार केवल तीन सेकंड में हासिल कर लेते हैं। अच्छी से अच्छी स्पोर्ट कार को इस रफ्तार को हासिल करने में तकरीबन छह सेकंड लग जाते हैं। हालाँकि चीते इतनी तेज रफ्तार से केवल 500 मीटर ही दौड़ पाते हैं, क्योंकि जैसे ही ये फुल रफ्तार से दौड़ते हैं तो इनके बॉडी का टेम्परेचर बढ़ने लगता है और इनके शरीर में ऑक्सीजन की तेज़ी से कमी होने लगती है। दोस्तों, क्या आपको पता है कि चीते दहाड़ नहीं सकते? जी हाँ दोस्तों, बिल्ली की प्रजाति में शेर और बाघ जिस तरह से दहाड़ते हैं, चीते वैसे नहीं दहाड़ सकते हैं। ये बिल्लियों की तरह गुर्राते हैं। वहीं कई चीतों को तो भोगते हुए भी देखा गया है, मगर खास बात तो ये है कि ये दहाड़ नहीं सकते।
जहाँ शेर और बाघ रात में देख सकते हैं, वही चीते रात में देख भी नहीं सकते हैं। इनकी हालत हम इंसानों के जैसे ही होती है। ये ज्यादातर सुबह के वक्त या फिर दोपहर के वक्त ही शिकार करते हैं। दोस्तों, मादा चीता के बारे में कहा जाता है कि ये अकेले ही रहती है और इनकी जिंदगी बहुत चुनौतियों से भरी होती है। इन्हें आमतौर पे नौ बच्चों को अकेले ही पालना पड़ता है। इसका मतलब तो ये हुआ कि इसे हर दूसरे दिन शिकार करना ही होगा, वरना ये अपने बच्चों का पेट कैसे भरेगी। शिकार के दौरान इसे अपने बच्चों की निगरानी भी करनी पड़ती है ताकि उन्हें खतरनाक जानवरों से बचाया जा सके। वहीं छोटे बच्चों को एक जगह से दूसरे जगह ले जाना मादा चीता के लिए चुनौती भरा होता है। दोस्तों, ये तो आपने खबरों में सुना ही होगा कि भारत में नामीबिया से चीते लाए गए हैं। दरअसल सरकार 50 चीतों को बसाने की योजना बना रही है। सबसे पहले लाए गए चीतों को बाड़े में रखा जाएगा, जहां ये 30 दिनों तक रहेंगे। इस बीच इन्हें खाने के लिए भैंस का मांस दिया जाएगा। उसके बाद इन्हें बड़े जंगल में छोड़ दिया जाएगा, जहां पे ये रहेंगे और शिकार करके अपना पेट भरेंगे। दोस्तों, अब हम आपको बताते हैं कि चीता संबंध कैसे बनाते हैं। दोस्तों, मादा चीता 20 से 24 महीनों के अंदर ही वयस्क हो जाती है। वहीं एक नर चीते को जवान होने में एक साल का वक्त लग जाता है। हालांकि नर चीता तीन साल की आयु से पहले संभोग नहीं करता है। एक रिपोर्ट के मुताबिक ये पता चलता है कि मादा चीता ओपन माइंडेड होती है। यही वजह है कि इनके बच्चों के बाप अलग अलग होते हैं। एक मादा चीता एक बार में नौ बच्चों को जन्म दे सकती है, पर औसत ये तीन से पाँच बच्चों को ही जन्म देती है। इनका गर्भकाल 200 दिनों से लेकर 250 दिनों तक होता है। दोस्तों, जब एक चीता छोटा होता है तो उनके शरीर पे बाल होते हैं, लेकिन जैसे जैसे इनकी उम्र बढ़ती जाती है इनके शरीर के बाल गिरने लगते हैं। ये बच्चे तेरह से पंद्रह महीनों के होने के बाद अपने माँ का साथ छोड़ देते हैं। मादा चीता केवल संबंध बनाने के लिए ही नर चीता से मिलती है। उसके बाद फिर से दोनों अलग अलग हो जाते हैं। इस दौरान अगर बच्चे हैं तो उन्हें अपना ख्याल खुद ही रखना होता है।